ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना बहुत ही आसान हो चुका है। इसके लिए सबसे पहले आपको लर्निंग लाइसेंस बनवाना होता है, उसके बाद में आपको परमानेंट लाइसेंस यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि लर्निंग लाइसेंस के लिए कैसे अप्लाई करते हैं और ये जो अप्लाई करने का मैं आपको तरीका बताऊंगा, आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर से अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए आपको कहीं पर भी आरटीओ पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही घर बैठे टेस्ट दे सकते हैं और मात्र साढ़े तीन सौ रुपये में टू व्हीलर और फोर व्हीलर का लर्निंग लाइसेंस बनवा सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताएंगे। उसके बाद में जैसी स्क्रूटनी हो जाती है, मेरे पास पासवर्ड आ जाता है, उसके बाद में हम आपको बताएंगे कि टेस्ट कैसे देना है, सारा कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि अगर लर्निंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है तो आपको गूगल खोल लेना है, सर्च बार में आपको टाइप करना है परिवहन dot G O V dot in. ठीक, जैसे आप सर्च कराते हैं तो आपके सामने जो पेज है कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं लाइसेंस रिलेटेड सर्विस में नीचे जाएंगे तो यहाँ पे दिया है ड्राइवर्स लर्नर लाइसेंस, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करना होगा। मेरा जो है उत्तर प्रदेश है तो मैं उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट करता हूँ, जिसके बाद में आपके स्टेट की ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की वेबसाइट खुल के आ जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं आ गया कि transport department government of Uttar Pradesh. अगर यानी कि गलती से किसी दूसरे राज्य की वेबसाइट खुल चुकी है तो आप चेंज स्टेट के ऊपर क्लिक करके दोबारा से अपने स्टेट को सेलेक्ट करके अपने स्टेट की वेबसाइट को खोल सकते हैं। अब लर्निंग लाइसेंस अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अप्लाई फॉर लर्नर लाइसेंस का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करिए, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करिए। उसके बाद में नेक्स्ट पेज इस तरह से आपके सामने खुल के आएगा। यहाँ पे आपको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, अब यहाँ पे आएंगे तो दो ऑप्शन मिलेगा, पहला है सबमिट बाय आधार ऑथेंटिकेशन और दूसरा है सबमिट विदाउट आधार ऑथेंटिकेशन। तो जो मैं इस वीडियो में आपको तरीका बताने वाला हूं कि आप घर बैठे ऑनलाइन टेस्ट देके अपना लर्निंग लाइसेंस बनवा सकते हैं, इसके लिए आपको सबमिट बाय आधार ऑथेंटिकेशन को सेलेक्ट करना होगा। इस केस में आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए और मोबाइल नंबर आपके पास होना भी चाहिए क्योंकि उस पर ओटीपी जाएगा। बाकी अगर नहीं लिंक है तो आप सबमिट विदाउट आधार ऑथेंटिकेशन वाले प्रोसेस से बना सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाएगा, इसमें आपको आरटीओ विजिट करना होगा। तो यहाँ पे हम सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं, उसके बाद में ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, अब यहाँ पे आएंगे नीचे, यहाँ पे आधार नंबर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है, जनरेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ओटीपी को डाल दिया। अब यहाँ पे चेकबॉक्स पे इस पे टिक मार्क आप लगाएंगे, ठीक टिक मार्क लगाएंगे, नीचे ऑथेंटिकेट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको फोटो वगैरह कुछ भी अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, सारा डाटा आपका जो है आपके आधार कार्ड से ही फैच कर लेता है। यहाँ पे आएंगे, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पिन कोड के अकॉर्डिंग जो भी आपका आरटीओ होगा यहाँ पे शो करेगा। आपको यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आरटीओ ऑफिस में आपको अपने आरटीओ का नाम सेलेक्ट कर लेना है। ठीक, यहाँ पे सारी डिटेल लगभग आपकी भरी रहेगी। नीचे जाएंगे, यहाँ पे जहाँ जहाँ पे स्टार लगा है उसे भरना कंपलसरी है। तो यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन में जो भी क्वालिफिकेशन है आपको यहाँ पे जो है डाल देना है। उसके बाद नीचे जाएंगे, यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर डाल देना है। यहाँ पे अगर आपका कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, जैसे कहीं पर चोट का निशान है, तिल का निशान है, तो दो ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, एक नंबर दो नंबर इसमें डाल सकते हैं, अन्यथा नहीं है तो आप खाली भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद में इमरजेंसी मोबाइल नंबर में कोई दूसरा भी इमरजेंसी मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, यहाँ पे ईमेल आईडी में ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं, ठीक। अगर नहीं है तो खाली छोड़ेंगे, नीचे जाएंगे। अब यहाँ पे नीचे जाने के बाद में आपकी डिटेल यहाँ पे एड्रेस जो है भरा रहेगा, स्टेट आपका भरा है, डिस्ट्रिक्ट भरा है, तहसील यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक। तहसील के बाद में यहाँ पे आपको अपने विलेज का नाम सेलेक्ट कर लेना। अब यहाँ पे आपको किस किस का ड्राइविंग लाइसेंस बनवाना है, जैसे कि मोटरसाइकिल का, फोर व्हीलर का, तो यहाँ पे हमें जो बनवाना है मोटरसाइकिल का, यानी कि आपको उस केस में M C W G select करना है। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे एक M C W O G है जो कि है मोटरसाइकिल विदाउट गियर, तो आपको इसे नहीं सेलेक्ट करना है, आपको सेलेक्ट करना है motorcycle with gear non transport M C W G, ठीक। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड हो जाएगा। गलती से अगर कोई दूसरा ऐड होता है तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके तो ये जो है यहाँ से हट जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे हम एम सी डब्ल्यू जी को पहले सेलेक्ट कर लेते हैं, हो गया मोटरसाइकिल के लिए। उसके बाद में यहाँ पे लाइट मोटर व्हीकल एल एम वी दिया है, तो हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और एल एम वी के ऊपर क्लिक कर देते हैं, तो यहाँ पे ये फोर व्हीलर के लिए है, लाइट मोटर व्हीकल भी ऐड हो गए, दोनों ऐड हो गए। नीचे जाएंगे, यहाँ पे बता रहे, पूछ रहा है कि अगर आपका इससे पहले कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस यानी कि आपका लाइसेंस वगैरह कैंसिल हुआ है, सस्पेंड हुआ है, तो आप टिक कर सकते हैं, बाकी खाली छोड़ेंगे। और आपने किसी ड्राइविंग स्कूल से जो है ट्रेंड हुए हैं तो उस केस में यहाँ पे टिक करके उसकी डिटेल डाल सकते हैं। तो मेरे केस में ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके बाद में सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है, आपको इसके ऊपर जाना है। यहाँ पे आपको अपने फिजिकल फिटनेस का जो है यहाँ पे जो है डिक्लेरेशन देना है, यानी कि जो भी आपके अंग हैं सही है कि नहीं है, तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी आपका है अपने हिसाब से यहाँ पे भर दीजिएगा, ठीक। तो यहाँ पे मैं जो है भर दे रहा हूँ। उसके बाद में यहाँ पे चेकबॉक्स पे टिक मार्क लगाएंगे, सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आपका जो फिजिकल फिटनेस वाला डिक्लेरेशन फॉर्म है हो जाएगा। बैक के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद में नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एक चीज़ और है, यहाँ पे अगर आप अपने ऑर्गन्स को यानी कि अपने अंगों को एक्सीडेंट, अगर इन केस आपका एक्सीडेंट हो जाता है, आप उसे डोनेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं तो आप यहाँ पे नो कर सकते हैं। और उसके बाद में कैप्चा कोड जो दिया है इस कैप्चा कोड को यहाँ पे डालेंगे और डालने के बाद में आपको क्या करना है, नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक, जैसे ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होता है तो आपका जो एप्लीकेशन नंबर है यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। मैं इसका स्क्रीनशॉट भी ले ले रहा हूँ, ठीक, इसे नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये अभी आपको काम में आएगा। ठीक, इतना करने के बाद में आपको क्या करना है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, कैप्चा कोड डालना है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपका जो डिटेल है खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे अभी आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप हुआ है, ये कंप्लीट हुआ है। अभी यहाँ पे आपको तीन स्टेप और कंप्लीट करने हैं, जिसमें कि डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, उसके बाद में फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, उसके बाद में फी पेमेंट आपको करना होगा। ठीक, तो यहाँ पे हम अपलोड डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक करते हैं, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं। ठीक, अब यहाँ पे आपको इस वाले बॉक्स पे टिक मार्क लगाना है, नीचे ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा, एक तो एड्रेस प्रूफ के लिए, दूसरा एज प्रूफ के लिए।
अब यहाँ पे एज प्रूफ के लिए जैसे मान लीजिए आप आधार का एज नहीं रखना चाहते हैं, आप अपनी मार्कशीट का रखना चाहते हैं या फिर किसी भी डॉक्यूमेंट का, तो उस केस में आप एज प्रूफ के यहाँ पे एज प्रूफ सेलेक्ट करके उस डॉक्यूमेंट को यहाँ सेलेक्ट करेंगे। आप मान लीजिए आपको मार्कशीट के हिसाब से रखना है तो आपको E S C S C L C certificate को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और उसकी डिटेल डाल के यहाँ पे उसे अपलोड कर सकते हैं। ठीक, अगर आप जो है अपने एज प्रूफ को अपने आधार कार्ड को ही सेलेक्ट करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके आधार वाला ही आपका एज प्रूफ हो जाएगा और आपका मार्कशीट आधार दोनों में अगर सेम है तो उस केस में एज प्रूफ में आप जो है आधार को ही सेलेक्ट करिए और आपका जो है उसी से दोनों में हो जाएगा। फिर एड्रेस एज प्रूफ आपको अलग अलग अपलोड नहीं करना है। तो यहाँ पे हम एज प्रूफ के ऊपर क्लिक करते हैं, प्रूफ में यहाँ पे आधार कार्ड विथ डीओबी के ऊपर क्लिक करते हैं। ठीक, उसके बाद में आपको क्या करना है, नीचे जाना है, यहाँ पे जो है इशूड बाय यहाँ पे आपको लिख देना है यू आई डी आई. उसके ठीक चूज फाइल के ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आधार कार्ड को सेलेक्ट करते हैं, ओपन के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं उसका जो साइज होगा 500 केबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। जेपीजी, जेपीजी या पीडीएफ में आप अपलोड कर सकते हैं। अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक, जिसके बाद में यहाँ पे एक बार एक आपसे कंफर्मेशन मांगेगा। अगर व्यू के ऊपर देखना चाहते हैं तो व्यू के ऊपर आप क्लिक करके आप जो है अपने आधार कार्ड को देख भी सकते हो। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आधार कार्ड को दोबारा से देख भी लिया। अब कंफर्म के ऊपर हम क्लिक करते हैं। जैसे आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करोगे आपका एड्रेस प्रूफ और एज प्रूफ दोनों अपलोड हो जाएगा। यहाँ पे आधार कार्ड से ही दोनों में आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, उसके बाद में फिर से आपको application number, date of birth, captcha code डाल के सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दोबारा से मैंने लॉगिन कर लिया और यहाँ पे अब फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो तो आपको अपलोड नहीं करना है क्योंकि वो आधार से ही ले लेता है, सिग्नेचर ही अपलोड करना होगा। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक, तो यहाँ पे फोटो ऑलरेडी यहाँ पे अपलोड है। यहाँ पे आपको नीचे जाना है, आपको यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर वाले पे क्लिक करना है। ठीक, क्लिक करेंगे और सिग्नेचर को सेलेक्ट करना है, ओपन के ऊपर क्लिक करना है, अपलोड एंड व्यू फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सिग्नेचर ऐड हो जाएगा और नीचे जो है आपको save and signature image file के ऊपर क्लिक कर देना है, ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, जिसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं अपडेटेड सक्सेसफुली, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। आपका ये स्टेप भी कंप्लीट हो गया। अब दोबारा से फिर से आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि application number, date of birth और कैप्चा कोड डाल के सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना। इसके बाद में ये पेज फिर से आपके सामने खुल के आएगा। यहाँ पे अब आपका तीन स्टेप कंप्लीट हो गया। चौथा स्टेप है फी पेमेंट। तो यहाँ पे फी पेमेंट के लिए आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको इसका फीस जो कटवाना होगा, अभी हम अपने यूपी की बात करें तो यहाँ पे लर्नर लाइसेंस का यानी कि टू व्हीलर और फोर व्हीलर दोनों का जो है साढ़े तीन सौ रुपये फीस कटती है। अब ये स्टेट वाइज जो है अलग अलग भी हो सकती है। ठीक, तो यहाँ पे जो भी फीस दिख रही है आप यहाँ पे देख सकते हैं, कैलकुलेट होके सारा कुछ दिया है। नीचे जाएंगे, यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया है इसे आपको यहाँ पे डाल देना है, कैपिटल वाला कैपिटल में, स्मॉल वाला स्मॉल में, ठीक। उसके बाद में पे नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। उसके बाद में यहाँ पे I agree के ऊपर टिक मार्क लगाना है, प्रोसीड पेमेंट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको पेमेंट के कई मेथड मिलेंगे, जैसे कि एसबीआई की नेट बैंकिंग दिया है और यहाँ पे अदर बैंक की कोई नेट बैंकिंग है तो उसे सेलेक्ट कर सकते हैं, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का डेबिट कार्ड दिया गया है, और अदर बैंक का डेबिट कार्ड कोई भी बैंक है उसका डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड का। तो यहाँ पे हम एसबीआई नेट बैंकिंग के ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना यूजर नेम पासवर्ड डालेंगे, लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। जिसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं पेमेंट जो है सक्सेसफुली हो चुका है। थोड़ा सा आपको ये तो वेट कर लेना है, इसके बाद में पेज खुद ही जो है रिफ्रेश हो जाएगा। अब यहाँ पे click here for print receipt के ऊपर क्लिक करके आप इसकी रिसिप्ट यानी पेमेंट वाली रिसिप्ट को जो है डाउनलोड कर सकते हो। बस इतना ही काम आपको करना है, आपको अपने एप्लीकेशन को कट कर देना है। कट करने के बाद में अब यहाँ पे जो भी आपका फॉर्म अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस था कंप्लीट हो चुका है। एक बार हम एप्लीकेशन स्टेटस में आपको दोबारा से यहाँ से खोल के दिखा देते हैं। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म को मैंने दोबारा से जो है ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी स्टेप हैं आपके सारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब ये फॉर्म जो है स्क्रूटनी के लिए आपके आरटीओ के लेवल पे चला गया है। वहाँ से जो है जैसे ही आपकी स्क्रूटनी डन होती है उसके बाद में आपका जो भी इसमें मोबाइल नंबर लगा है उस पर एक मैसेज आ जाएगा, उसमें आपका एक पासवर्ड भेजा जाएगा जिसके माध्यम से आप घर बैठे ऑनलाइन ही टेस्ट देके अपने लर्निंग लाइसेंस को कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जैसे ही जो है पासवर्ड आएगा उसके बाद में हम टेस्ट के बारे में बताएंगे कि टेस्ट कैसे देना होता है। सारी जानकारी आपको आगे की वीडियो में मिलेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।